Homoeopathic pharmacist के एग्जाम में पूछे जाने वाले कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक, तो चलिए देखते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर ऑन कीजिएगा। चलिए देखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन है आपका, what are the use of chopping board in making homeopathic medicine. Option A है आपका base of cutting fresh medicinal plant, option B है कटिंग प्लांट और ऑप्शन सी है नन। तो आपका करेक्ट आंसर होगा option A base of cutting fresh medicinal plant, यानी कि फ्रेश मेडिसिनल प्लांट को काट रख कर काटने के लिए प्रयोग होता है चॉपिंग बोर्ड का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, how many type of Bunsen burner. Option A है बेस, ऑप्शन बी है बैरल, ऑप्शन सी है रिंग, ऑप्शन डी है ऑल। तो इसका मतलब ये होता है कि बंसन बर्नर जो होता है वो तीन प्रकार का होता है। पहले को बेस कहते हैं, दूसरे को बैरल कहते हैं, तीसरे को रिंग कहते हैं। तो इसका आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी ऑल। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरा है, first chairman of homeopathic pharmacopoeia, यानी कि homoeopathic फार्माकोपिया के पहले चेयरमैन कौन थे। ऑप्शन ए है डॉक्टर हैनीमैन, ऑप्शन बी है सी हेरिंग, ऑप्शन डी सी है डॉक्टर वी के सरकार। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका होगा option C doctor V K Sarkar. Question number चौथा देखते हैं, how many branch of homeopathic pharmacy. Homeopathic pharmacy के कितने ब्रांच होते हैं। ऑप्शन ए है आपका फार्मेसी प्रॉपर, ऑप्शन बी है गैलेनिकल फार्मेसी और ऑप्शन सी है ऑल। तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी ऑल, यानी कि homoeopathic फार्मेसी के दो ब्रांच होते हैं, फार्मेसी प्रॉपर और गैलेनिकल फार्मेसी। नेक्स्ट देखते हैं गैलन, क्वेश्चन नंबर पाँचवा है गैलन इज ए, यहाँ पे आपको भरना है pharmacist. तो गैलन जो थे एक ग्रीक pharmacist है, तो आपका करेक्ट आंसर होगा option A Galen is a Greek pharmacist. Next देखते हैं क्वेश्चन नंबर छठा है, I shall uphold the law and standard governing my profession, whose oath is this. मतलब कि ये लाइन किस व्यक्ति के, मतलब किस प्रोफेशन में ये यूज होता है शपथ लेते समय। तो ऑप्शन ए है आपका डॉक्टर, ऑप्शन बी है pharmacist, ऑप्शन सी है ऑल। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन बी pharmacist. Pharmacist बनते समय जो शपथ ली जाती है वो यही लाइन है, I shall uphold the law and standard governing my profession. Question number सातवां देखते हैं, which of a these quality should a pharmacist है। मतलब pharmacist के अंदर कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए। तो ऑप्शन ए है नॉलेज ऑफ फार्मेसी, बिल्कुल होनी चाहिए नॉलेज ऑफ फार्मेसी की। बी ऑनेस्ट, ईमानदार होना चाहिए, तो बिल्कुल ईमानदार होना चाहिए। सी ट्रस्टेड, मतलब विश्वसनीय होना चाहिए। तो आपका ऑप्शन डी सही होगा ऑल, यानी कि ये तीनों का गुण एक pharmacist के अंदर होने चाहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर आठवां है, in which year come out first edition of American homeopathic pharmacopoeia, यानी कि कौन से सन में अमेरिकन homoeopathic फार्माकोपिया का पहला एडिशन आया था। तो ऑप्शन ए है आपका 1890, ऑप्शन बी है 1740, ऑप्शन सी है 1902 और ऑप्शन डी है 1882। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा आपका 1882 में अमेरिकन homoeopathic फार्माकोपिया का पहला एडिशन आया था। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो बहुत ही मेहनत से तैयार होती है तो इसको लाइक किया कीजिए और कमेंट ज़रूर किया कीजिए। नेक्स्ट वीडियो जल्दी आएगा, तब तक के लिए धन्यवाद।